जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो आज हम बात करेंगे RPF SI plus constable की जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है इसके संबंध में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि 85 नंबर पाने वाले 85% जिसके अंक आए हैं वो लड़का फेल हो गया, और जिसके 76 नंबर आए, 76% जिसके नंबर आए हैं वो पास हो गया और उसका selection हो गया और उसको वर्दी भी मिल गई। तो अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि 85 वाला कैसे फेल हुआ और 76 वाला कैसे पास हुआ। तो ये पूरी जानकारी इसी वीडियो में दूंगा, बस लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को आप स्किप मत करिए, क्योंकि मैं आपको तीन ऐसे मूल मंत्र बताने वाला हूं जो कहीं ना कहीं किसी भी भर्ती में आपकी एक सीट कंफर्म कराने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण जो अपना रोल होता है वो प्ले करती है। तो ऐसे कौन से तीन मूल मंत्र हैं जो कहीं ना कहीं आप उस एक सीट को पाने के लिए पूरी तरीके से हकदार हो सकते हैं। तो नंबर एक जो है वो है बुक्स selection. जो पहले के एग्ज़ाम हुआ करते थे वो बहुत ही हल्के, मतलब कि उनका जो एग्ज़ाम का जो लेवल होता था वो बहुत कम होता था, लेकिन अब जो एग्ज़ाम हो रहे हैं वो बहुत ही अच्छे, उनका जो लेवल होता है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो कंपटीशन लेवल जैसे ही जैसे बढ़ता जाएगा, जैसे ही जैसे नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स बढ़ते जाएंगे, आपका जो selection का प्रोसेस है, आपका जो कंपटीशन का लेवल है, आपका जो एग्ज़ाम का लेवल है वो दिन ब दिन इंक्रीज़ होता जाएगा। तो ऐसे में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारे पास किताबें कौन सी होनी चाहिए, कौन सी हमारे पास बेस्ट बुक्स हैं जिनको हम, जैसे अब मान लीजिए हमको इस समय ज़रूरत है स्मार्ट स्टडी की, हमको ज़रूरत नहीं है लेबर वाली पढ़ाई, हमको नहीं पढ़नी है, हमको पढ़ाई पढ़नी है कि हम कम पढ़ के ज़्यादा अच्छे नंबर ला सकें। तो इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपका बुक्स का selection. तो मैं केवल और केवल बस यही एडवाइस करूंगा कि आप यूट्यूब के जो टीचर्स हैं वो जो अपनी बुक लिख रहे हैं उनकी बुक आप बिल्कुल अवॉइड करिए। इस पर कई लोग आपत्ति जताएंगे और कहीं ना कहीं मेरी वीडियो को हेट करेंगे या मेरी वीडियो पर निगेटिव कमेंट आएंगे, बहुत सी बातें होंगी, लेकिन मुझे उसकी कोई परवाह नहीं है। मेरा एकमात्र उद्देश्य है आपका selection, ठीक है। तो ये जो यूट्यूब वाले गुरु जी हैं, यूट्यूब वाले गुरुदेव हैं, उनको आप अवॉइड करिए और ऑथेंटिक बुक आप पढ़िए। ऑथेंटिक बुक आपको कहाँ मिलेगी, कैसे मिलेगी, कौन सी हमारी बुक्स हैं, इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, आप वहाँ जाकर विजिट करिए, उस वीडियो को देखिए और आपको पता चलेगा कि कौन, ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मैं किसी बुक का प्रमोशन या किसी बुक का पेड प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, मैं आपके लिए केवल और केवल ऑथेंटिक बुक ढूंढ के लेकर आया हूँ।
तो आप उस वीडियो पर जाइए और देखिए कि मुझे कौन सी बुक्स पढ़नी होंगी। नंबर 2 जो है वो है हमारा राइट इन्फॉर्मेशन। हमारे पास जो ज्ञान की कमी है वो हमारे selection को रोकती है। तो कहीं ना कहीं हमारा जो ज्ञान का लेवल है उसको आप बढ़ाना होगा। किसी भी भर्ती में अपनी एक सीट कंफर्म करने के लिए पहले आपको उस भर्ती के प्रोसेस को जानना बहुत ज़रूरी है। आप नोटिफिकेशन उठाइए जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और उसका बारीकी से अध्ययन कीजिए। जब आप बारीकी से अध्ययन करेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझने को और देखने को मिलेंगी। जैसे कि हमारा जो ये एग्ज़ाम है, RPF का एग्ज़ाम है, वो 3 फेज़ में होने वाला है। नंबर 1 जो हमारा होगा, ये इसका तीसरा नहीं, ये तीसरा फेज एग्ज़ाम का है, ये दूसरा है। तो जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है वो 3 फेज़ में होगा। नंबर 1 होगा वो जो होगा आपका कंप्यूटर बेस्ड एक टेस्ट होगा। टेस्ट जो होगा वो क्या होगा, कैसे होगा, इसकी अगर आप कहेंगे तो मैं एक वीडियो बना दूंगा फ़िलहाल। दूसरा जो होगा वो होगा हमारा PET यानी कि फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट। तीसरा है PMT यानी कि फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट। और फिर इसके बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जिसको हम बोलते हैं DV, हमारा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं तो समझता हूँ किसी भर्ती में सेलेक्ट होने के लिए आपका डीवी जो बोलते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जब भी आप फॉर्म भरिए तो सबसे पहले आप अपने डॉक्यूमेंट्स बिल्कुल कंप्लीट कर लीजिए, कंप्लीट करके रखिए। जैसे ही कोई वैकेंसी आती है उससे पहले आप प्रिपेयर हो जाइए कि मुझे अपने ये डॉक्यूमेंट्स क्लियर करके रखने हैं। जैसे बहुत सी भर्ती ऐसी होती है जिसमें मांगते हैं कि आपका जो डोमिसाइल है या आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो 6 महीने के अंदर का होना चाहिए। तो ये सब चीज़ें आपको, बहुत से लोगों की जो हाई स्कूल इंटर की जो मार्कशीट होती है, कहीं उनके फादर का नाम गलत है तो कहीं उनके मदर का नाम गलत है, तो कहीं उनकी डेट ऑफ बर्थ गलत है। तो ये सब चीज़ें जब आपका selection हो जाता है इसके बाद ये छोटी छोटी गलतियां बहुत बड़ा रोल प्ले करती है आपके selection को रोकने में। तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान देना है, ठीक है। दूसरा ये है कि हमारे पास जो सीटें हैं, जब हमारा एग्ज़ाम हो जाता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा, तो जब ये एग्ज़ाम हो जाएगा तो 10 गुना, कम से कम 10 गुना लोगों को बुलाया जाता है। 10 गुना लोगों को फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। तो जब 10 गुना लोग फिजिकल के लिए जाएंगे तो हमारे पास CONSTABLE की जो सीटें हैं वो है 4208। तो जब इसको 10 से गुणा करेंगे तो एक जीरो बढ़ा दीजिए, यानी कि 42,080। लेकिन जो हमारा ये फिजिकल टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा टफ है, बिल्कुल आर्मी की रेस इन्होंने बना दी है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि इनको लगभग लगभग 15 गुना लोगों को बुलाना पड़ेगा। 15 गुना लोग इसमें एग्ज़ाम के बाद 15 गुना लोग फिजिकल के लिए जाएंगे। तो जब 15 गुना लोग जाते हैं तो हमारा जो पहला हमने जो आपको बताया था कि 75 या 76 नंबर पाने वाला फेल हो जाता है, सॉरी 75 या 76 नंबर पाने वाला पास हो जाता है और 85 नंबर पाने वाला फेल हो जाता है। वो फेल क्यों होता है, इसका सबसे बड़ा रीज़न यही होता है कि जब मान लीजिए कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम जब हमारा हो गया तो उसमें उसके नंबर आते हैं 85%, ठीक है, लेकिन जब उसको बुलाया जाता है फिजिकल के लिए तो वो फिजिकल से बाहर हो जाता है और फाइनल जब फिजिकल से बाहर हो गया तो जिसके 72 या 73% नंबर थे उसने फिजिकल मार लिया, फिजिकल उसका निकल गया और इसका selection हो गया। तो इन सब बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। तीसरा जो हमारा की पॉइंट है, तीसरा जो हम बात कर रहे थे कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है, उसमें तीसरा आपका है time management. Time management, time management बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब हम ऐसी हमारा IAS PCS या फिर हम कोई ऐसी जो नॉन फोर्स जो बेल्ट की नौकरी जिसे बोलते हैं, उसके अलावा जब हम कोई एग्ज़ाम देते हैं तो उसमें केवल और केवल हमारा रिटन एग्ज़ाम होता है। लेकिन यहाँ पर जब आप किसी बेल्ट की नौकरी करने जाते हैं तो आपका हाइट, चेस्ट, वजन, फिजिकल टेस्ट, रिटन एग्ज़ाम, हर एक चीज़ आपकी देखी जाती है, मेडिकल तक आपका कराया जाता है। तो इसके लिए टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। आप सुबह उठेंगे, सुबह उठने के बाद आप रनिंग की तैयारी करेंगे, आप अपने फिजिकल की तैयारी करेंगे, फिर इसके बाद आप पढ़ाई पर भी फोकस करेंगे। ऐसा नहीं केवल आप फिजिकल करते रहेंगे, एग्जाम रिटर्न की तैयारी नहीं करेंगे तो आपका selection बिल्कुल नहीं हो पाएगा। अगर आप केवल रिटर्न की तैयारी करेंगे तो वही वाला आपके साथ कंडीशन आ जाएगी कि आप नंबर तो आपके आ जाएंगे 85, 86%, 90%, ठीक है, नंबर तो आपके बहुत अच्छे आ जाएंगे, लेकिन जब आप फिजिकल से बाहर हो जाएंगे तो आपका selection हो ही नहीं पाएगा। और जो 75-72% वाला है उसका selection आसानी से हो जाए, क्योंकि उसने टाइम मैनेजमेंट पर विशेष ध्यान दिया है। सुबह उठा, तैयारी किया, एग्ज़ाम फिजिकल की तैयारी किया, फिर इसके बाद अपना एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है, शाम को अपना, तो आपको तैयारी भी अपनी विशेष रखनी है। एग्ज़ाम की तैयारी आप कैसे करेंगे, इसके लिए क्या मेरा शेड्यूल क्या था, मैंने कैसे तैयारी की थी, फिजिकल की तैयारी, रिटन की तैयारी, हर एक चीज़ की तैयारी का कैसे मैंने अपना चार्ट बनाया था। अगर आप चाहते हैं तो मुझे एक कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाकर आपको बता दूंगा कि कैसे टाइम मैनेजमेंट रखना है। अगर आपको इस फोर्स की नौकरी में आना, पुलिस फोर्स की नौकरी में आना, फिर वो चाहे मिलिट्री हो, CRPF हो, ITBP हो, RPF हो, जिला पुलिस की हो, प्रदेश पुलिस की हो, कोई भी XYZ अगर बेल्ट की नौकरी आपको पानी है तो आपको टाइम मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा अच्छा रखना होगा। अगर आप टाइम मैनेजमेंट अच्छा नहीं रखते हैं तो आपके selection के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो अगर आप चाह रहे हैं वीडियो मैं इस पर बना दूं तो आप मुझे कमेंट कर देंगे, मैं वीडियो बना दूं। अगर आप यहां तक आ गए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंचाइए। तो अगर आप चाह रहे हैं कि मैं इसी तरीके का इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करते रहिए। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।